Hello guys, welcome to my YouTube channel Bombay stock trader. इस Video में मैं आपके लिए एक बेहतरीन stock लेके आया हूँ। आप गेस कर सकते हो वो stock का नाम क्या है एंड वो stock के रिलेटेड आज न्यूज़ आई है, उस सेक्टर के रिलेटेड आज वो न्यूज़ आई है जो स्पेसिफिकली इस कंपनी के लिए एंड कई बाकी कंपनी के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ है। एंड Video स्टार्ट करने से पहले मैं आज का डेट बताना चाहता हूँ। आज की डेट है 24 अगस्त 2020। So let's start. This video is only for educational purpose. वो stock के बारे में बताने से पहले मैं आपको मेरे पिछले Video में मैंने आपको 3 stocks रेकमेंड किए थे, उसके बारे में अपडेट दे देता हूँ। मैंने जो मेरा पिछला Video अगर आपने नहीं देखा तो आप ऊपर एक आई बटन है उसमें क्लिक करके आप वो Video देख सकते हैं। पिछले Video में मैंने आपको 3 stocks दिए थे। I hope आप ये स्क्रीन देख सकते हैं। मैं जूम इन करता हूँ थोड़ा। फर्स्ट stock है फर्स्ट सोर्स सोल्यूशन। मैंने आपको 59 रुपीज़ 75 पैसे के इसमें दिया था ख़रीदने के लिए for a target of 64.75 पैसे and 71 rupees. Second is Shipping Corporation of India at levels of 62-65 for a target of 69 and 75 rupees. Third is Federal Bank 55.9 for a target of 30, 58 and 69 rupees. So आपको जैसे फर्स्ट टारगेट अचीव होता है आप थोड़ा प्रॉफिट बुक कीजिए। अगर आप आपके एडवाइसर से इन्वेस्ट कर रहे हैं stocks में, मैं जो सजेस्ट कर रहा हूँ आपके खुद के नॉलेज के अकॉर्डिंग, सो आप आपके तो एक जस्ट टिप की जैसे टारगेट अचीव होता है आपका वैसे प्रॉफिट बुक कीजिए। एंड वो मैंने वो ये जो लेवल्स थे वो फ्राइडे के क्लोजिंग लेवल्स थे, आप देख सकते हैं 21 तारीख का। एंड आज है 24 तारीख, 24 अगस्त 2020, सोमवार का दिन है। एंड आज वो stock क्लोज हुआ है First Source Solution at the level of 61 rupees 10 पैसे। Shipping Corporation of India close हुआ है 64 रुपीज़ 55 पैसे। एंड फेडरल बैंक क्लोज हुआ है आज 56 रुपीज़ 70 पैसे। सो एक अपडेट था मेरे जो लास्ट वीडियोस में मैंने आपको stocks रेकमेंड किए थे आपके वॉच लिस्ट में रखने के लिए। सो let's आज के stock के बारे में बात करते हैं।
उस stock के बारे में बात करने से पहले मैं आपको बताया था कि उस stock के सेक्टर के रिलेटेड न्यूज़ है जो आप देख सकते हैं। यहाँ पे लिखा है specifically government extends anti dumping duty for 3 months on caustic soda from China and Korea. So basically जो डोमेस्टिक कंपनीज है उनके लिए एक एडवांटेजेस है, जैसे कि gujarat alkalies. सो मैं उस gujarat alkalies का थोड़े मैं आपको उसके लेवल्स बताता हूँ। चलिए चार्ट पे जाते हैं। सो हम चार्ट पे आ गए हैं gujarat alkalies के, जैसे कि आप देख सकते हैं। सो सबसे पहले ये एक डेली चार्ट है, जो उसके एक एक कैंडल्स जो आपको ये दिखा रहे हैं वो एक दिन का क्या लेवल्स पे ट्रेड किया वो बताता है। सो आज आप देख सकते हैं 24 अगस्त 2020, आज stock ऑलमोस्ट 4% ऊपर था। एंड मैंने ये stock इसके लिए चुना है क्योंकि आप फर्स्ट चीज़ किसी stock में देखने के लिए वो होता है वॉल्यूम stock का। ये बताता है कि stock में कोई बड़े प्लेयर्स का है आ गए है, इंटरेस्ट आ गया है एंड इसमें बड़े प्लेयर्स भी है, जिसमें आप वॉल्यूम्स देख सकते हैं। पिछले महीनों से एक काफ़ी अच्छा वॉल्यूम यहाँ पे देखने मिल रहा है। ये हुआ फर्स्ट थिंग। सेकंड चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे एक पैटर्न दिख रहा होगा आपको, इसको हम Technical analysis में W pattern बोलते हैं। आपको मैं एक ड्रॉ करके काइंड ऑफ बताता हूँ, कुछ ऐसा पैटर्न है एंड इस पैटर्न का यहाँ पे एक ब्रेकआउट है जो stock ने दे दिया है। सो जब भी ऐसे पैटर्न का ब्रेकआउट आता है, मिनिमम एक ऊपर का रेजिस्टेंस stock का 379 पे लगता है। So from this level what you see 347 rupees से 380 रुपीज़ का टारगेट मैं लेके चल रहा हूँ कि 379 रुपीज़ एटलीस्ट आ जाना चाहिए in coming few sessions. And अगर आप इसके इस लेवल के 380 रुपीज़ के लेवल के भी ऊपर सस्टेन करता है, मुझे ऐसे लगता है ये stock में कुछ महीनों में फिर एक अच्छा खासा लेवल देखने मिल सकता है, which would be around 444 rupees. But it will take time, एक कंसोलिडेशन आएगा इसके लिए। सो बट एक शॉर्ट टर्म टारगेट की आप मैं बोलूँ तो एक 379 रुपीज़ का परफेक्ट शॉर्ट टर्म टारगेट है। जिसको ये stock को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखना है उन लोग के लिए मैं एक Fundamental analysis भी प्रोवाइड कर लेता हूँ कि आपको एक क्लैरिटी मिल जाएगा कि कंपनी कैसी है। एंड जिसको शॉर्ट टर्म के लिए इसको अपने वॉच लिस्ट में रखना है, मैंने उनके लिए उन लोग के लिए एक लेवल तो ऑलरेडी बता दिया। You can buy at this level around 350 for a target of 380।
अराउंड 8 to 9 8 7 8 8 9% का रिटर्न्स मिल सकता है इन फ्यू वीक्स। सो आप एक आपके वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। Let's go to fundamental data. So let's start with the pros and cons of the company. So first pros is company has reduced debt. Company is virtually debt free. Virtually debt free का मतलब कंपनी के रिजर्व्स में ज़्यादा पैसा है in respect of their borrowings. Stock is trading at 0.53 times its book value. And the con is the company has delivered poor growth of 6.94% over past 5 years. Company has a low return on equity. Contingent liabilities है of 740 crores. Dividend payout has been low at 11.70% of profits over last 3 years. बल्कि recently company ने around 8 rupees का dividend दिया था last month in June month में, if I'm not wrong. And so let's move to the PNL of this company. 2011 March से लेके every year company ने आप जैसे देख सकते हैं एक काफ़ी अच्छा रिटर्न्स, काफ़ी अच्छा सेल्स जनरेट किया है एंड उसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट इम्प्रूव होते हुए। बट एक मार्च 2020 में because of this corona virus and COVID-19 company has slightly under perform. Basically 20 उसके लास्ट ईयर के लिए जो सेल्स था उसे थोड़ा सा बेटर किया है, बट I believe जैसे इकोनॉमी रिवाइव होगी ये कंपनी फिर से आउट परफॉर्म करना स्टार्ट करेगी। एंड एज कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो भी परसेंटेज भी काफ़ी अच्छा है। If you look at this March 2019 it's 35%, if you and in March 2011 it's only 19%. So company काफ़ी अच्छी इम्प्रूव हो रही है। Let's move to the share holding patterns. आप जैसे देख सकते हैं प्रमोटर्स ने कोई हिस्सा नहीं बेचा है। It's stable 46.28%. FIIs को यहाँ पे इंटरेस्ट नहीं दिख रहा है, kind of which is in a way kind of negative, but इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। On the other hand DIIs domestic institute investors ने अपना परसेंटेज हिस्सेदारी बढ़ा दी है एंड पब्लिक के पास ऑन जून 2020 के अकॉर्डिंगली प्रमोटर्स के पास है 46.28 कांस्टेंट, FIIs के पास है 1.38%, DIIs के पास है 7.14 एंड पब्लिक के पास है 45.20%।
I hope ये स्क्रीन आपके इसमें विजिबल होगा। आप ये देख सकते हैं Gujarat alkalies and chemicals limited का इंट्रिंसिक वैल्यू एक गुड पॉजिटिव दिखा रहा है एक लेफ्ट साइड में कॉर्नर में चेक investment चेकलिस्ट करके, जहाँ पे करंट इंट्रिंसिक वैल्यू जहाँ पे लिखा है current price is less than the intrinsic value, return versus FD rates very good, dividend returns काफ़ी अच्छा है, एंट्री पॉइंट फिलहाल एक अच्छा दिख रहा है, green signal, good time to consider. Stock is not in overbought zone, overbought zone में नहीं गया है, नो रेड फ्लैग्स। कंपनी का प्रोफाइल चाहिए तो आप यहाँ देख सकते हैं, Gujarat alkalies and chemical limited is a caustic soda manufacturing company है। एंड मैंने इसके रिलेटेड आज आपको अभी वीडियो के स्टार्टिंग में न्यूज़ भी बताई थी। इस कंपनी का PE ratio, price to earning ratio is around 7.69 and आप सेक्टर का PE ratio देखोगे 22.31%। अगर कोई लॉन्ग टर्म व्यू के लिए इसको होल्ड करेगा सो I am pretty sure ये काफ़ी अच्छा रिटर्न्स मिल सकता है। So let's wind up the video. I hope आपको इस gujarat alkalies के बारे में समझा होगा। सो इसका technical analysis and fundamental analysis मैंने शेयर किया है। So thank you for watching the video. Please like and subscribe and share. Thank you.